जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो पर। दोस्तों, काफ़ी सारे बच्चों के यहाँ पर कमेंट वगैरह आ रहे थे कि दशहरा दीपावली की आखिर छुट्टी कब रहेगी, ठीक है, कितने दिनों की छुट्टी मिलती है, इसके बारे में ही आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि दीपावली में कितने दिन की जो है छुट्टी मिलने वाली है, ठीक है। तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर इसी तरह की वीडियो अपलोड करता हूँ, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ पर अवकाश की बात करेंगे, दशहरा दीपावली के त्यौहार की कितने दिनों की छुट्टी रहेगी। दशहरा तो अभी जो है चल ही रहा है, बात बात आती है दीपावली की। दीपावली में कितने दिन की छुट्टी मिलेंगे आपको लाइव प्रूफ यहाँ पर बताने वाले हैं, ठीक है। सूचना सहित यहाँ पर मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग की तरफ से आदेश आया है कि कितने दिनों की यहाँ पर छुट्टी वगैरह मिलने वाली है, ठीक है। तो दशहरा के यहाँ पर तीन तारीख से यहाँ पर अवकाश चालू हो चुकी है। तीन अक्टूबर 2022 से छः अक्टूबर तक के यहाँ पर अवकाश रहेगा। विद्यार्थी शिक्षक दोनों के लिए यहाँ पर अवकाश रहेगा। और दीपावली की बात करें तो दीपावली में यहाँ पर जो है 22 अक्टूबर से यहाँ पर आपको छुट्टी मिलेगी। तो ये जो है 27 अक्टूबर तक यहाँ पर छुट्टी जारी रहेगी, ठीक है। 22 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक दीपावली की यहाँ पर छुट्टी मिलने वाली है विद्यार्थी एवं शिक्षक दोनों को, ठीक है। यहाँ मध्य प्रदेश के राज्यपाल के नाम से यहाँ पर आदेश जारी हुआ है, ठीक है, प्रमोद सिंह उप सचिव द्वारा, ठीक है। मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा यहाँ पर सूचना जारी हुआ है, चूँकि नौ नौ दो हज़ार बाईस को यहाँ पर आदेश जारी हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर दीपावली की बात करें तो दीपावली में 22 से 27 अक्टूबर तक यहाँ पर छुट्टी मिलने वाली है विद्यार्थी एवं शिक्षक दोनों को, ठीक है। यहाँ बहुत बड़ी खुशखबरी है और काफ़ी सारे स्टूडेंट को यहाँ पर रहता है कि भाई छुट्टी कब तक की मिलेगी, तो यहाँ पर छुट्टी के बारे में इंफॉर्मेशन हम यहाँ पर देते रहते हैं। तो यहाँ पर दीपावली की आपको 22 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक की छुट्टी देखने को मिलेगी। बाकी इस चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरह की अपडेट हम देते रहते हैं। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। और आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाता है। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो पर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।